नमस्ते दोस्तों, आप सभी का स्वागत है BookPillow यूट्यूब चैनल पर, जहां पर हर संडे आपको मिलते हैं हाई क्वालिटी book summaries जो personal finance, stock market and investing के ऊपर बेस्ड होते हैं। मेरा मिशन इस चैनल से यही है कि मैं इंडिया में फाइनेंशियल लिटरेसी को बढ़ाऊं, जिससे कि आप स्मार्ट डिसीजंस ले सकें पैसों के मामले में। आज मैं आपके साथ एक ऐसी बुक की समरी देने जा रहा हूं जिसे बाइबल ऑफ इन्वेस्टिंग कहते हैं। और Warren Buffett, जो दुनिया के सबसे अमीर इन्वेस्टर है, उनका ये कहना है कि उनके लाइफ में तीन बुक्स हैं जिसके स्ट्रैटेजीज को वो खुद यूज करके अपने इन्वेस्टिंग जर्नी में उनको सक्सेस मिली है। पहला बुक है the wealth of nation by Adam Smith, दूसरी बुक है the intelligent investor by Benjamin Graham, तीसरी बुक है security analysis by Benjamin Graham and David Dodd. और आज मैं आपको डिटेल समरी शेयर करूंगा security analysis बुक की, और जो भी मैंने इस बुक से सीखा है वो मैं आपको सिंपल शब्दों में समझाऊंगा। पहला लेसन जो मैंने इस बुक से सीखा है वो है importance of fundamental analysis before investing. यानी हर एक व्यक्ति को कंपनी की फंडामेंटल एनालिसिस करनी चाहिए किसी भी कंपनी की शेयर्स लेने से पहले। दूसरों के एडवाइस पर आंख बंद करके इन्वेस्ट नहीं करना चाहिए। ये बुक बेस्ड है दो इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट पे, जो है value investing and security analysis. Value investing में एक इन्वेस्टर ये कोशिश करता है कि वो ऐसे stocks को ढूंढे जो अंडर वैल्यूड है मार्केट में, यानी उनका जो रियल प्राइस होना चाहिए उससे वो कम प्राइस में बिक रहा है। और अगर आप ऐसे stocks में इन्वेस्ट करते हैं तो लॉन्ग टर्म में आपको ज्यादा फायदा होगा। एक्चुअल प्राइस क्या होना चाहिए किसी भी स्टॉक का, इसे इंट्रिंसिक वैल्यू कहते हैं, जिसे कैलकुलेट करने के लिए आपको उस कंपनी की फंडामेंटल एनालिसिस करनी पड़ती है। मान लेते हैं कि आपके पास दस हजार रुपए हैं और आप किसी एक स्टॉक में इन्वेस्ट करना चाहते हैं, और आपने रिसर्च की और आपको ये पता चला कि X Y Z limited company बहुत अच्छा इन्वेस्टमेंट ऑप्शन हो सकती है, तो आपने फंडामेंटल एनालिसिस करने की ट्राई किया। तो X Y Z limited company technology sector में काम करती है, स्पेशली आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस सॉफ्टवेयर बनाती है। तो सबसे पहले आपको इस कंपनी की फाइनेंशियल स्टेटमेंट देखनी है। आप सबसे पहले ये देखेंगे कि क्या इस कंपनी का रेवेन्यू हर साल बढ़ रहा है या नहीं। आपने ये नोटिस किया कि लास्ट पांच साल में ऑन एन एवरेज हर साल ये कंपनी अपने रेवेन्यू बीस परसेंट से बढ़ा रही है। अब एक कंपनी चाहे तो अपना रेवेन्यू ज्यादा डिस्काउंट में प्रोडक्ट को बेचकर भी बढ़ा सकती है, इसीलिए इंपॉर्टेंट है उनका प्रॉफिट मार्जिन क्या है। और आपने ये भी देखा कि X Y Z limited company की प्रॉफिट मार्जिन कंसिस्टेंट रही है अराउंड तीस परसेंट का। इसका ये मतलब है कि कंपनी को बिजनेस करना आता है। अब कंपनी तो पैसे कमा रही है, लेकिन क्या पैसे कुछ बचे भी हैं बैंक अकाउंट में या सारे पैसे ओनर्स ने फॉरेन ट्रिप में खर्च कर लिया है? इसीलिए आप देखेंगे कंपनी का कैश फ्लो पॉजिटिव रहा है या नहीं। अगर पॉजिटिव है, इसका ये मतलब है कि कंपनी के पास पैसे हैं रिसर्च एंड डेवलपमेंट में खर्च करने के लिए। क्योंकि ये आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस बेस्ड कंपनी है तो टेक्नोलॉजी एडवांसमेंट को मैच करने के लिए आर एंड डी के लिए पैसे होना बहुत इंपॉर्टेंट है। पॉजिटिव कैश फ्लो से ये भी पता चलता है कि क्या कंपनी अपने बिजनेस में री इन्वेस्ट कर सकती है या नहीं। और साथ ही साथ अगर किसी और कंपनी को एक्वायर करना हो जो कि सिमिलर बिजनेस में है, इससे X Y Z limited company की ग्रोथ और फास्ट हो सकती है, तो क्या उसके लिए भी पैसे हैं या नहीं। फाइनेंशियल स्टेटमेंट को एनालाइज करने के बाद आप इंडस्ट्री एंड मार्केट ट्रेंड को एनालाइज करते हैं। जैसा कि हमें पता है कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस इंडस्ट्री बहुत तेजी से ग्रो कर रहा है और आने वाले सालों में भी ये और ग्रो करने वाला है, क्योंकि ऑटोमेशन का डिमांड बढ़ते जा रहा है हर साल। तो ऐसे ही आप किसी भी कंपनी का फंडामेंटल एनालिसिस कर सकते हैं। जैसे कि हमने एग्जाम्पल से समझा कि X Y Z limited company एक फाइनेंशियली स्ट्रॉन्ग कंपनी है, ये कंपनी आने वाले सालों में भी और ग्रो करेगी, तो इसमें इन्वेस्ट आप कर सकते हैं। एक Indian value investing example share करता हूं आपके लिए। 2020 के शुरुआत से ही महिंद्रा एंड महिंद्रा स्टॉक का प्राइस गिरने लगा था। जैसा कि आप देख सकते हैं थर्ड अप्रैल 2020 में इनका एक शेयर का प्राइस गिर के 280 रुपीज हो गया था। ये डिक्लाइन ऑटो इंडस्ट्री में स्लो डाउन और कोविड नाइनटीन की वजह से हुआ था, पर जो वैल्यू इन्वेस्टर है जिनको भरोसा था इस कंपनी के फंडामेंटल्स पर, उनके लिए ये एक अपॉर्चुनिटी थी इन्वेस्टमेंट बढ़ाने का। जैसा कि आप देख सकते हैं कि महिंद्रा एंड महिंद्रा के शेयर्स अपने लॉसेस रिकवर भी किया और इन्होंने अच्छा रिटर्न्स भी दिया है। तो पहला लेसन यही है इस बुक का कि बिना फंडामेंटल एनालिसिस किए कभी भी इन्वेस्ट नहीं करना चाहिए अगर आपको अच्छे रिटर्न्स कमाने हैं तो। दूसरा लेसन जो मैंने इस बुक से सीखा है वो है difference between investing and speculation. Investing में आप किसी स्टॉक, म्यूचुअल फंड या बॉन्ड में इन्वेस्ट करते हैं लॉन्ग टर्म के लिए, जिससे टाइम के साथ साथ आप कंसिस्टेंटली रिटर्न्स कमाएं। इन्वेस्टिंग में investors कंपनी की फंडामेंटल्स को चेक करके, जैसे उनका फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स पढ़ के, जिसमें income statement, balance sheet and cash flow statement होता है, इससे इन्वेस्टर उस कंपनी को कंपेयर करते हैं उनके कॉम्पिटिशन से, specially revenue, earnings, profit margin and cash flow को कंपेयर करके। स्पेकुलेशन एक शॉर्ट टर्म ट्रेडिंग स्ट्रैटेजी है जिसमें इन्वेस्टर चाहते हैं जल्दी प्रॉफिट कमाना, जिसके लिए वो कंपनी की शेयर्स को खरीदते हैं एंड बेचते हैं, जो मार्केट ट्रेंड या प्राइस मूवमेंट को देख के करते हैं। इसमें कोई भी फंडामेंटल एनालिसिस नहीं होती है, ये बहुत ज्यादा रिस्की होता है, मेजोरिटी लोग इसी में पैसे गंवाते हैं। जैसे ये रिलायंस इंडस्ट्री का शेयर है, रिलायंस इंडस्ट्री का business energy, petrochemicals, retail and telecommunication में है। अब जो इन्वेस्टर है वो इस कंपनी की फंडामेंटल एनालिसिस करने के बाद अगर उनको ट्रस्ट है इनके फ्यूचर ग्रोथ पे, तो वो इनके शेयर्स को खरीद के सालों तक होल्ड करेंगे। लेकिन जो स्पेकुलेटर है वो लेटेस्ट न्यूज या रूमर्स पर बिलीव करके इनमें पैसे इन्वेस्ट करेंगे शॉर्ट टर्म में प्रॉफिट कमाने के लिए, और इनके प्राइस मूवमेंट से ज्यादा से ज्यादा फायदा करने पर वो फोकस करते हैं। जितने भी लोग स्टॉक मार्केट से बहुत अमीर बने हैं वो इन्वेस्टिंग करके ही बने हैं, स्पेकुलेशन से पैसे लगातार नहीं बनते हैं। यानी ऑथर रेकमेंड करते हैं कि लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट में आपको कंपाउंडिंग रिटर्न्स मिलते हैं, यानी आप जितना टाइम देंगे अपने इन्वेस्टेड कैपिटल को ग्रो करने के लिए वो उतना ही आपको रिटर्न्स कमा के देगा। लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट से वोलाटिलिटी भी कम हो जाती है, क्योंकि शॉर्ट टर्म में आप देखेंगे कि शेयर प्राइस बहुत ऊपर नीचे होती है, जिससे अगर आपने गलत टाइम पे इन्वेस्ट किया तो आपको नुकसान हो सकता है। पर लॉन्ग टर्म में वोलाटिलिटी बहुत कम हो जाती है, जिससे कि आपको स्टेबल रिटर्न्स मिलते हैं। ऑथर बहुत ही सिंपल शब्दों में डिफाइन करते हैं इन्वेस्टिंग एंड स्पेकुलेशन का डिफरेंस। वो कहते हैं कि an investment operation is one which upon thorough analysis promises the safety of principal and adequate return. Operations not meeting this requirements are speculative. यानी एक इन्वेस्टमेंट वो है जहां पर आप डिटेल एनालिसिस करते हैं, जिसमें आपके लगाए पैसे की सेफ्टी ज्यादा होती है और आपको अच्छे रिटर्न्स भी मिल सकते हैं।
इसके अलावा जो भी हैं सब स्पेकुलेशन होते हैं। तो दूसरे स्ट्रैटेजी में हमने इन्वेस्टिंग एंड स्पेकुलेशन का डिफरेंस को समझा और हमने ये भी समझा कि हमें इन्वेस्टिंग लॉन्ग टर्म तक करनी चाहिए, ना कि स्पेकुलेशन करनी चाहिए। वैसे अगर आपको इन्वेस्टमेंट शुरू करना है, यानी अगर आपको अपने फेवरेट कंपनीज की stocks खरीदना है, तो फ्री डीमैट अकाउंट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप जरूर चेक करिए। तीसरा लेसन जो मैंने इस बुक से सीखा है वो है qualitative analysis versus quantity analysis. Author का मानना था आज से सौ साल पहले कि बहुत ज्यादा इन्फॉर्मेशन अवेलेबल है जिससे हम अक्सर मिसगाइड होते हैं, पर आज तो इन्फॉर्मेशन उस टाइम से लाखों गुना ज्यादा है, यानी आज का एक इन्वेस्टर उस टाइम के इन्वेस्टर से ज्यादा कंफ्यूज्ड है। पर ये इंपॉर्टेंट सेंटेंस ने मेरी पूरी माइंडसेट बदल दी। Depth of your analysis should depend on invested amount, यानी आप कितना डिटेल में एनालिसिस करते हैं ये डिपेंड करता है कि आपने कितने पैसे इन्वेस्ट किए हैं। मान लेते हैं कि एक आप है और आपका एक बहुत ही अमीर फ्रेंड, दोनों को स्टॉक मार्केट में इन्वेस्ट करना है, पर आपका कैपिटल है दस हजार का और उसका कैपिटल है दस करोड़ का। पर आप चाहे कितना भी डिटेल एनालिसिस कर ले, चलो मान लेते हैं कि आपको एक साल में हंड्रेड परसेंट का रिटर्न मिला है, तब भी आपने एक साल में दस हजार रुपए कमाया है। पर आपके फ्रेंड ने अगर दस करोड़ पे टेन परसेंट का रिटर्न कमाया है तो उसने एक साल में एक करोड़ रुपए कमाया है। इसीलिए आपका प्राइमरी फोकस अपने अर्ली ट्वेंटीज में ये होना चाहिए कि आप सबसे पहले पैसे कमाओ और इन्वेस्टमेंट पैसिवली कीजिए। इन्वेस्टमेंट के लिए ऑथर ने क्वालिटेटिव एंड क्वांटिटेटिव एनालिसिस में डिफरेंस बताया है। क्वांटिटी एनालिसिस में कंपनी का capitalisation, earnings and dividends, assets and liabilities, operation statistics आते हैं। वही क्वालिटी में management, customer preference, competitive landscape, technological change आते हैं। ऑथर का मानना है कि एक इन्वेस्टर को क्वांटिटेटिव एनालिसिस पर ज्यादा फोकस करना चाहिए, क्योंकि अगर मान लीजिए कंपनी की अर्निंग्स हर साल बढ़ रही है और वो अपने कंपटीशन से बेटर परफॉर्म कर रहे हैं, तो इसका ये मीनिंग है कि उनका मैनेजमेंट स्ट्रांग है और कस्टमर उनको प्रेफर करती है उनके कंपटीशन से। तो तीसरा लेसन जो मैंने इस बुक से सीखा है वो है क्वांटिटेटिव एंड क्वालिटेटिव में डिफरेंस क्या है, और हमें क्वांटिटेटिव एनालिसिस करना चाहिए जो बेसिकली कंपनी का फाइनेंशियल्स को समझना है। चौथा लेसन जो मैंने इस बुक से सीखा है वो है investing strategies based on value investing. इसमें मैंने चार तरीके के इन्वेस्टिंग स्ट्रैटेजीज सीखा है। नंबर वन, ग्रोथ इन्वेस्टिंग। इस स्ट्रैटेजी में आप उन कंपनीज में इन्वेस्ट करते हैं जो ओवरऑल मार्केट से बहुत ज्यादा बेटर रिटर्न्स कमा के दे सकती है। पर ऑथर हमें ये भी कहते हैं कि हमें ग्रोथ इन्वेस्टिंग करने से पहले बहुत सतर्क रहना चाहिए, क्योंकि कई बार हम ग्रोथ पोटेंशियल पे चांस लेकर ज्यादा ओवर वैल्यूड stocks खरीद लेते हैं, जिससे रिस्क बहुत ज्यादा बढ़ जाता है। लेकिन एक ऐसा सिचुएशन है जहां पर आप चांस ले सकते हैं, वो है अगर कोई बहुत यंग कंपनी है जिसके पास एक बहुत ही अमेजिंग टेक्नोलॉजी है और वो फ्यूचर में लोगों की बहुत बड़ी प्रॉब्लम सॉल्व कर सकते हैं। दूसरा इन्वेस्टिंग स्ट्रैटेजी है कॉन्ट्रेरियन इन्वेस्टिंग। इस इन्वेस्टिंग स्ट्रैटेजी में इन्वेस्टर मार्केट ट्रेंड के ऑपोजिट डिसीजंस लेते हैं। फॉर एग्जाम्पल, अगर सारे इन्वेस्टर्स अपने शेयर्स को बेच रहे हैं तो कॉन्ट्रेरियन इन्वेस्टर उन शेयर्स को खरीदते हैं। वही जब बाकी इन्वेस्टर्स खरीदते हैं तब वो बेचते हैं। Warren Buffett को एक कॉन्ट्रेरियन इन्वेस्टर माना जाता है। ऑथर कहते हैं कि कॉन्ट्रेरियन माइंडसेट बिल्ड करना बहुत मुश्किल है। सबसे बड़ी स्किल है पेशेंस एंड मार्केट की नॉलेज, तभी आप कॉन्ट्रेरियन इन्वेस्टर बन सकते हैं। तीसरा इन्वेस्टिंग स्ट्रैटेजी है डिफेंसिव इन्वेस्टिंग। इस इन्वेस्टिंग स्ट्रैटेजी में आप उन stocks में इन्वेस्ट करते हैं जो बहुत ही कम वोलेटाइल होती है, जैसे एफएमसीजी एक एग्जांपल है डिफेंसिव सेक्टर का। चाहे मार्केट कैसा भी हो, लोग जरूरत की चीजें हमेशा खरीदेंगे ही। ऑथर कहते हैं कि डिफेंसिव इन्वेस्टिंग उन लोगों के लिए बेस्ट है जिनको एक स्टेबल रिटर्न्स चाहिए एंड मोस्टली जो अभी रिटायरमेंट के एज पे आ गए हैं उनके लिए डिफेंसिव सेक्टर ज्यादा बेटर है, ना कि ग्रोथ इन्वेस्टिंग या कॉन्ट्रेरियन इन्वेस्टिंग। चौथा इन्वेस्टिंग स्ट्रैटेजी है एसेट एलोकेशन का। इस स्ट्रैटेजी में आप डाइवर्सिफाई करते हैं अपने इन्वेस्टमेंट अलग अलग एसेट क्लासेस में, जैसे stocks, bonds and real estate में। इसका फायदा यह है कि रिस्क कम हो जाता है और रिटर्न्स भी अच्छे होते हैं। ऑथर कहते हैं कि एसेट एलोकेशन यानी कहाँ कितने पैसे इन्वेस्ट करना है वो आपके गोल्स के ऊपर डिपेंड करता है। लेकिन एक बहुत ही सिंपल सा फॉर्मूला है हंड्रेड माइनस एज, यानी जितना आपका एज है उससे आपको हंड्रेड से माइनस करना है और जो नंबर आएगा उतना परसेंटेज आपको stocks में इन्वेस्ट करना है। यानी अगर आपकी एज अभी तीस साल है तो आपको सेवेंटी परसेंट पैसे stocks में इन्वेस्ट करना चाहिए। अब आते हैं फाइनल लेसन पे जो है margin of safety. Margin of safety का सिंपल सा मीनिंग है डिफरेंस क्या है कंपनी की इंट्रिंसिक वैल्यू एंड उनके मार्केट वैल्यू पर। एग्जाम्पल, अगर एक कंपनी का इंट्रिंसिक वैल्यू है हंड्रेड रुपीज पर शेयर पर अभी उसका प्राइस है एट्टी रुपीज पर शेयर, तो यहाँ पे margin of safety हुआ बीस रुपए यानी बीस परसेंट का, तो आप इसमें इन्वेस्ट कर सकते हैं। Margin of safety concept बहुत ही इंपॉर्टेंट इसीलिए है क्योंकि इसमें इन्वेस्टर अपने रिस्क को कम कर पाते हैं और बहुत ज्यादा रिटर्न्स कमा भी पाते हैं। जैसे ब्लू चिप कंपनीज, वो कंपनीज जिनके मार्केट शेयर बहुत बड़ा होता है और जो वेल एस्टैब्लिश भी होते हैं और साथ ही साथ जिनका फाइनेंशियल ट्रैक रिकॉर्ड भी बहुत अच्छा होता है, पर कभी-कभी उनके शेयर प्राइस भी फॉल करते हैं इकोनॉमिक रीजंस की वजह से। पर अगर आपके पास उनका इंट्रिंसिक वैल्यू है और साथ ही साथ अगर margin of safety भी अच्छा है तो आपको उनके शेयर्स डिस्काउंट पे मिल जाते हैं। जैसे मान लेते हैं कि टाटा मोटर्स का इंट्रिंसिक वैल्यू है फोर हंड्रेड रुपीज का, तो अभी आप देख सकते हैं कि इनका एक शेयर का प्राइस अराउंड फोर एटी फोर रुपीज है, यानी ऑलमोस्ट ट्वेंटी वन परसेंट ज्यादा अपने इंट्रिंसिक वैल्यू से। पर ऐसा अज्यूम करते हैं कि अगर कोई इकोनॉमिक रीजंस की वजह से इनका शेयर प्राइस अपने इंट्रिंसिक वैल्यू से कम हो जाता है, जैसे कि कोविड नाइनटीन के दौरान हुआ था, इनका शेयर प्राइस गिर के सिक्सटी फाइव रुपीज तक नीचे आ गया था। तो आप इमेजिन कर सकते हैं कि जिस व्यक्ति ने सिक्सटी फाइव रुपीज पर शेयर्स खरीदे होंगे और इनका इंट्रिंसिक वैल्यू है फोर हंड्रेड रुपीज का, तो margin of safety का जो फॉर्मूला है वो है real value minus current market price divided by real value into hundred percent. Real value है four hundred rupees minus current market price है सिक्सटी फाइव का divided by four hundred into hundred percent, तो eighty three point seven five percent का margin of safety था जब ये शेयर प्राइस सिक्सटी फाइव रुपीज में ट्रेड हो रहा था। तो अगर आपने 65 रुपीस पे इन्वेस्ट किया होता तो आज के वैल्यूज अगर कैलकुलेट करें तो आपको 644% का रिटर्न्स मिल जाता। तो अगर आपने एक लाख रुपए इन्वेस्ट किए होते तीन साल पहले तो आपकी इन्वेस्टमेंट की वैल्यू आज seven lakhs forty six thousand six hundred twenty rupees होती है। तो अगर इस वीडियो की क्विक समरी करें तो आज हमने डिटेल में सीखा सारे की लेसन्स security analysis book से, जिसके ऑथर हैं Benjamin Graham and David Dodd. ये बुक value investing पर बेस्ड है और हमने सबसे पहला लेसन सीखा, हमें हमेशा फंडामेंटल एनालिसिस करनी चाहिए किसी भी कंपनी में इन्वेस्ट करने से पहले। दूसरा लेसन जो हमने सीखा, इन्वेस्टिंग एंड स्पेकुलेशन का डिफरेंस क्या है और हमें हमेशा इन्वेस्टिंग करना चाहिए लॉन्ग टर्म तक, ना कि क्विक मनी के लिए स्पेकुलेशन करना चाहिए। तीसरा लेसन जो हमने इस बुक से सीखा वो है क्वालिटेटिव एंड क्वांटिटेटिव एनालिसिस का डिफरेंस क्या है और हमें क्वांटिटेटिव एनालिसिस पर फोकस करना चाहिए। चौथे लेसन में हमने डिस्कस किया वैल्यू बेस्ड इन्वेस्टिंग स्ट्रैटेजीज और पांचवें लेसन में हमने सीखा margin of safety के बारे में। उम्मीद करता हूं कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपने इस वीडियो से कुछ भी नया सीखा तो आप प्लीज इस वीडियो को लाइक करिए। मैंने रिसेंटली एक फ्री कोर्स अपलोड किया है अपने चैनल पर, जिसमें आप म्यूचुअल फंड इन्वेस्टिंग के बारे में सब कुछ सीख सकते हैं सिर्फ 45 मिनट्स में। तो अगर आपके पास टाइम है तो आप यहाँ पे क्लिक करके इस कोर्स को देख सकते हैं।